देखो, मार्केट में जो आप चिप्स खाते हो ना banana का, आपको पता नहीं कि किस ऑयल में उन लोग फ्राई करते हो, ज़्यादा करके वो पाम ऑयल ही होता है, क्योंकि वो उन लोगों के लिए ज़्यादा प्रॉफिटेबल होता है। बट आज की इस वीडियो में हम घर पे बहुत simple ve में crispy banana chips kaise bana sakte hain, नॉर्मल banana का यूज़ करके जो हम सब्जी बनाते हैं सेम वही banana से हम आज की इस वीडियो में इस चिप्स को बनाएंगे। तो सबसे पहले आपको क्या लेना है, पानी लेना है। एक घोल हम तैयार करेंगे। यहाँ पर बहुत थोड़ा सा पानी लिया है क्योंकि मैं दो से ढाई बनाने का ही banana chips बनाने वाली हूँ। उसके बाद आधे चम्मच से कम नमक और आधा चम्मच के आसपास हल्दी। जो बेसिकली हल्दी मैं क्यों यूज़ कर रही हूँ, ताकि उसका कलर अच्छा आए। जो हम बनाने से बनाने वाले हैं वो जो banana है ना, वो ज़्यादा येलो होता ही नहीं है, वो वाइट कलर में होता है। मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी। बस इसको मिक्स करना है और इस घोल को साइड में रख देना है फ़िलहाल के लिए। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप देखिए, यहाँ पर मैंने ये वाला banana लिया है जो कि हम मार्केट से बहुत ईजिली मिल जाता है और हम इसकी Aksar करके सब्जियाँ बनाते हैं। अब इस बनाने से आज हम बनाने वाले हैं banana chips. इसका कलर बहुत ज़्यादा वाइट होता है, पूरा वाइट होता है। तो चलिए पहले तो हम इसको छील लेते हैं। छीलने का आप प्रोसेस देख लीजिए, काफ़ी ज़्यादा simple है। इसके लिए आप देखिए, सबसे पहले आपको बीच में से ज़्यादा नहीं, जितना छिलका है ना उसका बस उतना आपको एक कट कर लेना है। उसके बाद इस तरीके से आप उसकी स्किन निकाल दीजिए, जो कि प्रॉपर उसका छिलका है ना, थोड़ा सा डिफ़िकल्ट वैसे तो नहीं होता है, थोड़ा सा आपको आराम से इसको निकालना है, ऐसा ना हो कि banana ही टूट जाए। आराम से इस तरीके से आप इसको निकालिए, बहुत ईजिली ये निकल जाता है। तो इस तरीके से मैं इसका छिलका निकाल लूँगी, या फिर आप क्या कर सकते हो, डायरेक्ट आप इसको छिलके को छील भी सकते हो डायरेक्ट नाइफ़ के हेल्प से। एंड ये हो गया रेडी। इसी तरीके से मैंने दोनों banana को अच्छी तरीके से छील लिया है। And you can see that कि कितना ज़्यादा वाइट होता है। अगर आप जो Kerala banana होता है, अगर आप उससे बनाओगे ना तो वो येलोइश कलर में होता है, जिसकी वजह से मार्केट का जो banana chips होता है वो थोड़ा येलोइश होता है। अब देखिए, कटर से आप अगर इसको कट करोगे तो ऐसा कट होगा, नहीं है आपके पास कटर तो नॉर्मली चाकू की हेल्प से आप देख सकते हो वीडियो में, आप इस तरीके से भी कट कर सकते हो। अगेन बहुत अच्छी तरीके से कट हो जाता है। आप उसको पहले कट करके आप उसको रख लीजिए। और तेल आप देखिए जब अच्छी तरीके से गर्म हो जाए, आपको इसके अंदर ये जो banana है इसको मैं ग्रेट करके इसमें डाल दूंगी। गैस का फ्लेम आपको मीडियम पे रखना है, इस टाइम पे मीडियम टू लो पे या मीडियम फ्लेम पे। मैं यहाँ पर मस्टर्ड ऑयल में इसको फ्राई कर रही हूँ, आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हो। अगर आप मस्टर्ड ऑयल यूज़ करोगे ना तो उसका कलर थोड़ा बहुत मस्टर्ड ऑयल का भी कलर इसमें आ जाता है, जिसकी वजह से इसको एक परफेक्ट कलर भी मिलता है।
अभी इस तरीके से आपको तुरंत डालने के बाद चलाना नहीं है, आपको मीडियम फ्लेम पे एटलीस्ट आपको 20 सेकेंड का वेट करना है, उसके बाद आप उसको पलटी कर दीजिए। एंड ये जो हल्दी और नमक हमने पानी तैयार किए थे ना, वो आपको आधा चम्मच पहले डालना है। दो बैच में हम डालेंगे। डालने के बाद ना तेल काफ़ी ज़्यादा उड़ने लगता है, तो आप पलटे की हेल्प से इसको इस तरीके से कर सकते हो जिससे वो अच्छी तरीके से फ्राई होगा। इससे ना जो हमारा chips है ना वो क्रिस्पी बन के तैयार होता है और उसमें कलर भी आता है। ये रीज़न होता है ये डालने का। Then again मैंने यहाँ पर देखिए आधा चम्मच यूज़ किया है, मैंने यहाँ पर ज़्यादा ऑयल नहीं यूज़ किया है। रीज़न क्या है, देखिए ऐसे डब्ल्यू एच के हिसाब से तो ऑयल को तीन बार से ज़्यादा आप रीहीट मत करिए। करने को तो बहुत बार लोग बार बार वही ऑयल यूज़ करते हैं, बट वो करने से होता क्या है ना कि उसके अंदर एक ट्रांस फैट जनरेट होता है जो कि हार्ट हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है। बस इस वजह से कम ऑयल में आप इसे बनाइए और जो ऑयल बच जाएगा आप उसको सब्जी बना रहे हो तो उसमें यूज़ कर सकते हो। तो इसलिए मैंने यहाँ पर कम ऑयल का यूज़ किया है, आप ज़्यादा ऑयल में भी इसको फ्राई कर सकते हो। नाउ अब देखिए जब इसका कलर हल्का हल्का चेंज हो जाए ना, या फिर आपको लगे अच्छी तरीके से हो गया है, गैस का फ्लेम बंद करिए या फिर आप उसको निकाल लीजिए। एंड बहुत ज़्यादा ये क्रिस्पी बन के तैयार होता है। आपको उसको साइड में रख देना है। एंड इसी तरीके से मैंने सारे chips को फ्राई कर लिया था and you can see that कि बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बन के ये तैयार हुआ है। तो ये क्रिस्पीनेस की आप आवाज़ सुन लीजिए। इसको आप एयर टाइट कंटेनर में अगर रखोगे तो अच्छा खासा आप इसको 10 से 15 दिन आराम से खा सकते हो। तो इसे आप ज़रूर से ट्राई करना। ऐसी और भी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करना। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।